तो हलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं आप अच्छे होंगे और खोस होंगे तो फ्रेंट्स इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप गूगल से बात करने वाली वीडियो कैसे बना सकते हैं फ्रेंट्स आपने अक्सर देखा होगा कि लाइकी या फिर टिक टॉक एप पर कोई लड़की गूगल से कुछ पुछता है और गूगल फिर उसका एंसर कुछ फणी आब आज में देता है तो फ्रेंट्स आप इस तरह का वीडियो कैसे बना सकते हैं तो आज के वीडियो में हम आपको यही बताएंगे चलिए फ्रेंट्स बीडियो स्टार्ट करते हैं लेकिन augसे पहले फ्रेंट्स अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कि आ है sound of text, तो friends sound of text को type करके आपको इसे search कर देना है, friends से search करने के वाद आपके सामने यह जो पहला बाला link आएगा, friends आपको इस पर click करना है, उसके वाद friends आपका page कुछ इस तरीके से open होगा, तो friends आपको यहाँ से अपना language को select कर लेना है, language को select करने के लिए आपको यह नुकिला जैसा icon मिल रहा है, इस पर click करना होगा, उसके वाद friends आपको यहाँ से अपने language को select कर लेना है, चलिए friends मैं यहाँ से हिंदी को select कर लेता हूँ, friends language को select करने के बाद आपको text में वो सब्द टाइप करना है, जो आप Google से बुलवाना चाहते हैं, यानि कि आप जो भी पूछे है, friends text को type कर देने के बाद आपको यहाँ submit पर click कर देना है, उसके बाद friends आपका यह text voice में convert हो जाएगा, तो friends अब आपको यहाँ download पर click करके आपको इस sound को अपने phone में download कर लेना है, और friends अगर आप चाहें तो यहाँ play करके आप इस sound को सुन भी सकते हैं, जैसे कि देख लि आपको इस पर आपको इस सर्च कर देना है, तो friends आपको इसे डाउनलोड कर लेना है, और इस पर इसे ओपन करने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है, चलिए friends मैं इसे open करता हूँ, friends open करने के बाद ये application कुछ इस तरीके से open हो जाएगा तो friends आप आपको यहां record पर click करना है और उसके बाद friends आपको यहां से अपने उस voice को record कर लेना है जो चीज आप Google से पूछना चाहते हैं जैसे कि देख लिए friends मैं यहां से record कर लेता हूँ Google बताओ मेरा नाम क्या है तो friends चलिए मैं इसको record कर लेता हूँ Google बताओ मेरा नाम क्या है तो friends आपने जैसा कि देखा कि यह audio मैंने record कर लिया है उसके बाद friends आपको यहां से back आना है उसके बाद friends आपको यहां merge audio पर click करना है उसके बाद friends यहाँ पर आपको उस दोनों अडियों को जोड़ देना है तो friends अडियों को जोड़ने के लिए आपको यहाँ अडियों पर क्लिक करना होगा उसके बाद friends आपके सामने यहाँ उपर वो दोनों अडियों आ जाएंगे तो friends सबसे पहले आपको अपने द्वारा record की गई voice को जोड़ना है तो friends उसके लिए सबसे पहले आपको अपने audio पर click करना होगा उसके बाद आपको यहाँ add in merge list पर click करना होगा उसके बाद आपका audio यहाँ पर आ जाएगा उसके बाद friends आपको एक बार फिर से यहाँ add audio पर click करना होगा और friends इस बार आपको उस audio को select करना है जो audio आप Google से download किया है तो चलिए friends मैंने जिस audio को Google से download किया था तो चलिए मैं उस पर click करता हूँ उसके बाद add in merge list पर उसके बाद friends आपका दोनो अडियों यहाँ आ जाएगा तो friends आपको इस दोनो अडियों को जोडने के लिए आपको यहाँ merge पर click कर देना है merge पर click करने के बाद friends आपका वो दोनो अडियों जोट जाएगा उसके बाद friends आपको यहाँ OK पर क्लिक करके इस अडियों को अपने फोन में डाउनलोड कर लेना है चलिए friends मैं इस अडियों को डाउनलोड कर लेता हूँ OK पर क्लिक करके Friends OK पर क्लिक करने के बाद आपका वो अडियों आपके फोन में डाउनलोड हो जाएगा और Friends, अगर आप चाहें तो यहाँ पले पर क्लिक करके आप उस आडियों को यहाँ से सुन भी सकते हैं जैसे कि देग लिए Corns, मैं यहाँ पले पर कलिक करता हूँ उसके बाद हमारा वो आडियों हमें सुनाई देगा 대해서 जो रोल बताओ, मेरा नाम क्या है?। तो तो अफरिंट्स आप ने देखा कि वह दोनों अडियों कि इसमें जूड़ गया है उसके वात फ्रेंट्स यह आपको आपके फॹ्ण में डाउनलोड कर लेना है और आपको अडियो के अनुसार ही वीडियो में एक्टिंग करना है और फ्रेंट्स आपको फिर उस वीडियो को रिकॉड करके काइन मास्टर एप में जाकर उस वीडियो में आपको इस अडियो को जोड़ देना है तो फ्रेंट्स जब आप उस वीडियो में इस पसंद आएगा फ्रेंट्स वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कीजेगा चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दवाकर ओल के आप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजेगा चलिए फ्रेंड्स मिलेंगे फिर ए टेक केर